Hi everyone, welcome to JrTutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. Friends, आज आपके सामने फिर से हम लेकर आ गए हैं एक बेहतरीन मैथमेटिक्स का लेक्चर वीडियो, जिसमें हम 12th standard का जो मैथ्स पार्ट 1 है उसका जो पहला चैप्टर ऑलरेडी हमने स्टार्ट किया हुआ है दोस्तों, उसका नाम है mathematical logic, one of the beautiful, one of the easiest chapter in your entire 12th standard. तो आज हम लेकर आ गए हैं लगातार इसका दूसरा लेक्चर, और आज से हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज, यानी कि जो एक्सरसाइज होते हैं प्रैक्टिस सेट जिसको हम लोग बोलते हैं, उसकी शुरुआत करेंगे। और बड़ा प्रैक्टिस सेट है तो हम एक ही दिन में कवर नहीं करेंगे, हम इसको क्या करेंगे दो हिस्सों में कन्वर्ट कर देंगे, यानी कि आज के लेक्चर में हम लोग आधा एक्सरसाइज को खत्म करेंगे और अगला लेक्चर को जो भी होगा उसको हम लोग सेकंड जो इसके बाद का लेक्चर आएगा उसमें बाकी का जो रिमेनिंग एग्जांपल्स है उसको कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो यार सबसे पहले आप लोग को एक काम करना है जो कि दोस्तों कि यार ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स लोग को इन्फॉर्म करना है कि यार हमारे अपने चैनल जिसको आप काफी सालों से फॉलो करते आ रहे हो, तो jrtutorials पे अभी से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के साइंस स्ट्रीम के वीडियोस आने शुरू हो गए हैं। मैथमेटिक्स में खुद ले रहा हूं, फिजिक्स के लिए यहाँ पे संजीव पांडे सर है जो आपको ले रहे होंगे, एंड बाकी सब्जेक्ट्स भी धीरे धीरे आपको आ जाएंगे, तो आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना है। बस अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को जितना हो सके शेयर करते रहना है और उनको एक बार इन्फॉर्म करना है कि एक बार पढ़ के देखो। मैं ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा दोस्तों अपने बारे में, सिर्फ एक बार पढ़ के देखो दोस्तों। अगर आपको अच्छा लग रहा है मेरा टीचिंग मेथड, मेरा आइडियोलॉजी, मेरा थिंकिंग, मेरा पढ़ाने का तरीका, अगर सब आपको अच्छा लग रहा है तो डेफिनेटली आप प्यार देना वीडियो को। अगर नहीं अच्छा लगेगा कोई बात नहीं, आप छोड़ के जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यार हम आप लोग को क्या बोल रहे हैं, हम आपको जितना हो सके अपने अंदर से कंसेप्चुअल नॉलेज देने की कोशिश कर रहे हैं। Starting from the six standard we had tried कि हम हर चीज फ्री ऑफ कॉस्ट दे सके। आज बारहवीं पढ़ा रहा हूं दोस्तों, ऑनलाइन में पहली बार है ऐसा कि मैं बारहवीं पढ़ा रहा हूं, अदरवाइज ऑफलाइन तो मैंने बहुत सारे बैचेस लिए हुए, लेकिन ऑनलाइन में मैं हमारे jrtutorials के ऊपर मैंने कभी नहीं पढ़ाया हुआ है, लेकिन आज पहली बार पढ़ा रहा हूं। आज सेकंड लेक्चर है मैथमेटिक्स का, तो आप लोग का प्यार सपोर्ट रहेगा तो डेफिनेटली अंदर से एनर्जी और कॉन्फिडेंस आएगा। तो आप लोग बस प्यार सपोर्ट बनाए रखना, हर चीज हम बाकी चीजें कोशिश करेंगे कि हर चीज आपको मिल जाए। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए एक्सरसाइज जो है, आपको याद होगा कि इसके पहले लेक्चर नंबर वन में हमने पूरा का पूरा कंसेप्ट पढ़ा दिया था कि क्या होता है mathematical logic और उसमें क्या क्या चीजें होती है। जैसे कि मैंने आपको बहुत सारे टेबल बताए थे कि कंजंक्शन क्या होता है, डिसजंक्शन क्या होते हैं। याद अगर आ रहा होगा, नहीं आ रहा होगा तो हमने ये टेबल वापस से डिस्प्ले किया हुआ है यहाँ पे। ठीक है, तो ये कंजंक्शन होता है, क्या होता है कंजंक्शन में कि पी एंड क्यू, इसको एंड बोलते हैं हम लोग। अगर एंड का कंडीशन आया तो हम लोग कंजंक्शन यूज करते हैं पी एंड क्यू। ठीक है ना, ट्रू ट्रू रहेगा तो ट्रू, ट्रू फॉल्स रहेगा तो फॉल्स, याद है कि नहीं? तो वो कंडीशन आपको ध्यान में रखना है। डिसजंक्शन, जैसे मैंने बोला था कि ये पांचों टेबल को याद कर लो, बस ये चैप्टर में ये टेबल अगर आपको याद है आधा से ज्यादा प्रॉब्लम उधर ही आपके सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है ना, डिसजंक्शन और होता है, कंडीशनल if statement रहता है, biconditional if and only if statement रहता है, निगेशन में नॉट आता है, निगेटिव वर्ड्स आते हैं, तो वो होता है। तो ये पांचों टेबल का यूज करेंगे हम लोग अलग अलग चीजों में जो हम लोग पढ़ने वाले हैं, अभी एक्सरसाइज सॉल्व करने वाले हैं, तो आपको बिल्कुल ध्यान लगा के देखना है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं नंबर वन। ठीक है, तो देखो यहां पे पहला क्वेश्चन क्या दिया, question number one, state which of the following are the statements and write it true value. यानी सबसे पहले आपको याद होगा कि इनिशियली जब मैंने लेक्चर नंबर वन लिया था तो उसमें हमें बहुत सारे स्टेटमेंट्स दिए हुए थे, तो आपको स्टेटमेंट को पहचानना है कि क्या वाकई में वो एक स्टेटमेंट है क्या, और स्टेटमेंट कैसे होते हैं। अगर कोई भी ऑर्डर दे रहा है, कोई प्लीज कर रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है, एक्सक्लेमेटरी है, क्वेश्चन पूछ रहा है, इंटरोगेटिव है, तो वो स्टेटमेंट नहीं हो सकते, ठीक है ना। ओपन सेंटेंस जो होते हैं वो स्टेटमेंट नहीं हो सकते। स्टेटमेंट मतलब एक प्रॉपर तरीके से दिया हुआ वर्डिंग सेंटेंस कंप्लीट होना चाहिए, तो उसको हम लोग स्टेटमेंट बोलते हैं। फिर वो चेक करते हैं कि क्या वो जो बोला गया है वो सच बात है कि गलत बात है। अगर मैं बोलूं कि sun rises in the west, यार मैं बोलूंगा कि सन वेस्ट में उगता है, तो ये स्टेटमेंट तो है, ये एक स्टेटमेंट है, लेकिन ये गलत स्टेटमेंट है, तो फॉल्स आएगा। तो इसी के हिसाब से हम लोग को ये सॉल्व करना है। तो बारी बारी से हम लोग सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले आप जो देख पा रहे हो आपके स्क्रीन के ऊपर क्या दिया हुआ है, five plus four is equal to thirteen. अब इसको क्या बोलेंगे हम लोग, five plus four is equal to thirteen, ये क्या है, ये एक स्टेटमेंट है, करेक्ट है ना, कि समथिंग प्लस समथिंग करूंगा तो समथिंग आएगा, ये एक स्टेटमेंट है, करेक्ट है ना, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये स्टेटमेंट नहीं है। तो मैं बोलूंगा कि ये एक स्टेटमेंट है, इट इज अ स्टेटमेंट. ये क्या है, ये एक स्टेटमेंट है। लेकिन मुझे एक बात बताओ, क्या फाइव और फोर को प्लस करूंगा तो थर्टीन आता है क्या? करेक्ट, देखो फाइव प्लस फोर नाइन होता है, थर्टीन नहीं आता है। मतलब ये स्टेटमेंट तो है, लेकिन ये स्टेटमेंट फॉल्स है। क्या स्टेटमेंट है, फॉल्स है, तो इसको एफ लिख सकता हूं मैं, एफ मतलब फॉल्स। सेकेंड वन, ठीक है, सेकेंड क्या बोला है यहाँ पे, x minus three is equal to fourteen. पहली बात तो x दे दिया, तो x मतलब कुछ भी आ सकता है ना, हमको पता नहीं है। तो x minus three is equal to fourteen मतलब हमें x का वैल्यू सॉल्व करके निकालना पड़ेगा। तो x का कंडीशन जो आएगा, मतलब x minus three is equal to fourteen, अगर इसको सॉल्व करूंगा तो माइनस थ्री उधर जाएगा तो x is equal to seventeen हो जाएगा। मतलब ये तरीके से एक स्टेटमेंट नहीं हुआ, इसको सॉल्व करना पड़ रहा है हमको, तो ये स्टेटमेंट डायरेक्टली गिवन नहीं है। तो मैं क्या बोलूंगा कि it is a not a statement. मैं सिंपल सा क्या बोल दूंगा कि ये एक स्टेटमेंट नहीं है, और अगर स्टेटमेंट नहीं है तो हम लोग को ट्रू और फॉल्स बताने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर कोई स्टेटमेंट ही नहीं है तो ट्रू फॉल्स बोलने की भी जरूरत नहीं होती है। थर्ड यहां पे आप देखोगे क्लोज द डोर. तो मुझे एक बात बताओ, क्लोज द डोर अगर मैं किसी को बोल रहा हूं, हे क्लोज द डोर, या फिर प्यार से ही बोलूंगा क्लोज द डोर, तो ये क्या हुआ, कहीं ना कहीं अगर मैं जोर से भी बोल रहा हूं तो ऑर्डर दे रहा हूं, प्यार से बोलूंगा तो रिक्वेस्ट कर रहा हूं, तो ना ऑर्डर ना ऑर्डर देना होता है ना रिक्वेस्ट करना होता है। तो मतलब समझ जाओ कि ये जो वर्डिंग्स लिखे हुए हैं क्लोज द डोर, ये भी एक स्टेटमेंट नहीं है। तो अगर ये स्टेटमेंट नहीं है तो ऑब्वियसली इसका भी जो ट्रू या फिर फॉल्स आएगा वो बिल्कुल नहीं आएगा, हम लोग इसको नहीं लिखेंगे आगे, ठीक है, समझ में आ गया। अगला देखो यहाँ पे zero is a complex number. मुझे एक बात बताओ, zero is a complex number बोलने में कैसा लग रहा है, ऑर्डर दे रहा हूं मैं, कुछ बता रहा हूं ना यार प्रॉपर तरीके से कि जीरो एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, ठीक है। तो मतलब क्या हुआ कि ये मेरा एक स्टेटमेंट हुआ, तो zero is a complex number, कि ये मेरा एक चुपचाप से हम लोग क्या लिख देंगे कि ये एक स्टेटमेंट है, बिल्कुल है, ये एक स्टेटमेंट है। और मुझे एक बात बताओ, क्या जीरो कॉम्प्लेक्स नंबर में आता है क्या? आपने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में एक चैप्टर पढ़ा होगा, चैप्टर नंबर वन ही है, पार्ट टू में बात करो तो एक कॉम्प्लेक्स नंबर, तो उसमें जीरो वर्ड आया था, जीरो हम यूज करते हैं, तो ऑब्वियसली हम बोल सकते हैं कि जीरो एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, यानी कि ये ट्रू स्टेटमेंट है, ठीक है, ट्रू स्टेटमेंट है। प्लीज गेट मी ब्रेकफास्ट, यार पहले ही प्लीज लगा दिया इसने, तो प्लीज जब मैं बोल रहा हूं, जैसे हमने आपको डेफिनेशन बताया था स्टेटमेंट का, प्लीज बोल रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है, तो स्टेटमेंट नहीं है, तो ये चुपचाप लिख दो यहाँ पे कि it is not a statement, not a statement, ये स्टेटमेंट नहीं है, तो इसके आगे लिखने की जरूरत नहीं है आप लोग को भी, ठीक है। नेक्स्ट है कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स आर सिमिलर, कि जो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल होते हैं, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल मतलब जो बराबर होते हैं, कॉन्ग्रुएंट मतलब पता है ना आपको यार, ज्योमेट्री पढ़ा है आपने दसवीं तक, तो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल सिमिलर होते हैं। तो ये क्या बोल रहा है, ये स्टेटमेंट बोल रहा है, करेक्ट है ना, इसमें कुछ दो राय नहीं है कि यार ये रिक्वेस्ट कर रहा है, ऑर्डर दे रहा है, ये बस बता रहा है। तो ये क्या है, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स आर सिमिलर क्या है, एक तरीके से ये हो गया स्टेटमेंट, ठीक है, ये क्या हो गया, स्टेटमेंट हो गया। और मुझे एक बात बताओ कि अगर ये स्टेटमेंट है तो क्या ये वैल्यू ट्रू है कि फॉल्स है, कि कॉन्ग्रुएंट जो ट्रायंगल्स होते हैं, जो बराबर ट्रायंगल होते हैं वो सिमिलर होते हैं। ऑब्वियसली हम लोग को एक चीज पता है कि जितने भी कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल होते हैं अगर वो सेम है तो वो ऑब्वियसली सिमिलर रहेंगे। ये हम लोग को पता है यार, ज्योमेट्री में हमने टेंथ स्टैंडर्ड में पहला चैप्टर सिमिलैरिटी में भी पढ़ा हुआ है कि if two triangles are congruent to each other then they are also similar to each other, correct है। यानी कि हम क्या बोल सकते हैं कि ये स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है। समझ में आ गया। Next, x square is equal to x. मुझे एक बात बताओ, पहले ही एक्स आ गया यार, एक्स विक्स आ गया, उसका वैल्यू निकालना पड़ता है, ठीक है। तो सीधा सीधा लिख दो, it is a not statement. ये क्या है, स्टेटमेंट नहीं है, तो इसके आगे भी ट्रू फॉल्स लिखने की जरूरत नहीं है। समझ में आ गया, क्लियर है। चलो आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, फिफ्थ सिक्स सेवन एट, आठवां क्वेश्चन। आठवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि a quadratic equation can not have more than two roots. कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन की अगर हम बात करें उसका दो रूट से ज्यादा नहीं हो सकता। तो ऑब्वियसली ये क्या बता रहा है, ये एक स्टेटमेंट बता रहा है, करेक्ट है। तो हम लोग क्या बोलेंगे कि ये एक स्टेटमेंट है, लेकिन क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स है वो हम लोग को पता लगाना है। तो मुझे एक बात बताओ कि कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपने सॉल्व किया है टेंथ स्टैंडर्ड में, सॉल्व किया है, chapter number two quadratic equation tenth standard में है, तो x square plus two x plus three, समझ लो ऐसा स्टेटमेंट है, कोई भी कंडीशन ले लो, तो उसका जब भी हम लोग वैल्यू निकालते हैं, जब उसको सॉल्व करते हैं तो कोई भी दो वैल्यू आता है, x is equal to one या फिर x is equal to minus one, ऐसा आता है। तो हमेशा हमने नोटिस किया है कि कभी भी हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो ज्यादा से ज्यादा दो ही वैल्यू आते हैं, ठीक है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का दो रूट होता है, इसका मतलब ये स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है। क्या है ये स्टेटमेंट, ट्रू है। Next question, do you like mathematics, question mark दिख रहा है, क्वेश्चन मार्क दिख रहा है मतलब पूछ रहा है, इंटरोगेशन हुआ, क्वेश्चन हुआ, तो क्वेश्चन मतलब स्टेटमेंट नहीं होता है ये, it is not a statement, ये स्टेटमेंट बिल्कुल नहीं है। समझ में आ गया। Next question, the sun set in the west. यार सन तो वेस्ट में ही होता है, मतलब ये ट्रू भी है और ये स्टेटमेंट भी है, ठीक है। तो ये क्या है, ये हुआ स्टेटमेंट और ये हुआ बिल्कुल ट्रू, ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट है, all real numbers are whole number. जितने भी रियल नंबर्स होते हैं वो होल नंबर्स होते हैं, ऐसा यहां पे हम लोग को बोला है, all real numbers are whole number. तो पहली बात तो इसमें ना क्वेश्चन है, ना इंटरोगेशन है, ना रिक्वेस्ट है, ना कुछ नहीं, मतलब ये बिंदास इसको हम लोग लिख सकते हैं कि एक स्टेटमेंट है। लेकिन मुझे एक सोच के बताओ थोड़ा, अगर आपने थोड़ा भी मैथमेटिक्स पढ़ा हुआ है इलेवेंथ स्टैंडर्ड तक, अगर आपको दिमाग में होगा, तो रियल नंबर जितने भी होते हैं क्या वो होल नंबर होते हैं क्या? जितने भी रियल नंबर होते हैं क्या वो होल नंबर हो सकते हैं क्या? ठीक है, तो ऐसा जरूरी नहीं है, जितने भी रियल नंबर होल नंबर्स बिल्कुल नहीं हो सकते, कुछ अलग अलग भी हो सकते हैं, करेक्ट है, इंटीजर्स भी, ठीक है। तो यहां पे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि statement all real numbers are whole number, ये क्या है, गलत है, यानी कि एक स्टेटमेंट क्या है, फॉल्स है। समझ में आ रहा है। Next, can you speak in Marathi, question पूछ रहा है यार, क्वेश्चन पूछ रहा है तो हम लोग चुपचाप लिख देंगे कि नॉट स्टेटमेंट।
ठीक है, स्टेटमेंट नहीं है। यहां पे बोला है कि x square minus six x minus seven is equal to zero, तो when x is equal to seven, ठीक है, मतलब हम लोग को क्वेश्चन बोला है कि x square minus six x minus seven is equal to zero है जब हम x की जगह पे सेवन डालेंगे। तो चलो x की जगह पे सेवन डाल दो, इसको मैं सॉल्व करता हूं सबसे पहले, ठीक है। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इसको सॉल्व करूंगा। तो जब मैं इसको सॉल्व करूंगा दोस्तों, तो यहां पे पहली बात तो देखो, यहां पे उन्होंने x का वैल्यू दे रखा है। आप बोलते हो ना कि सर x आए तो डायरेक्ट नॉट स्टेटमेंट लिख दो, ऐसा नहीं होता है। जब आप x का वैल्यू जब देखोगे प्रॉपर वैल्यू डाल के, मतलब x जब सेवन रहेगा तो ये वैल्यू सेटिस्फाई होता है क्या, चेक करो, यहां पे चेक करो। अगर मैं ये x जो सेवन है इसमें x की जगह पे डालता हूं तो यहां पे सेवन, x की जगह पे क्या डाल रहा हूं सेवन, तो ये हो जाएगा सेवन का square minus six multiply by seven, x की जगह पे सेवन डाल रहा हूं, ठीक है, और minus seven is equal to zero, तो zero is equal to zero आ रहा है क्या, चेक करो। सेवन स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है, ठीक है, सेवन स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है, फोर्टी नाइन माइनस सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, ठीक है, minus forty two minus seven is equal to zero. देखो फोर्टी नाइन माइनस फोर्टी टू कितना होता है सेवन, तो सेवन माइनस सेवन जीरो होता है, मतलब जीरो is equal to zero आ रहा है। मतलब मैं क्या बोलूंगा कि ये ट्रू भी है और एक स्टेटमेंट तो है ही पहले से। क्यों स्टेटमेंट पहले से ही है, भले इसमें एक्स स्क्वायर है लेकिन यहाँ पे बोल के रखा है उसका वैल्यू, तो एक्स का वैल्यू जब दिया हुआ है तो वो स्टेटमेंट कहलाएगा, करेक्ट है। यहाँ पे हम लोग को कोई निकालना नहीं पड़ रहा है, ऑलरेडी दिया हुआ है, तो एक स्टेटमेंट है। तो हम लोग क्या बोलेंगे कि ये जो चीजें हैं, कहाँ गया हमारा डस्टर, देखो मैं अभी डस्टर ढूंढ रहा था, मेरे को व्हाइट बोर्ड की आदत लगी थी, मैं डस्टर ढूंढने जा रहा था यार, सब इधर ही है <laughs> ठीक है ना, सब इधर ही दिया हुआ है, टेंशन नहीं है। चलो आ गया यार, देखो हमने गायब कर दिया पूरा, ठीक है, इसको हम लोग को रफ करना है, ठीक है। देखो मेरे लिए भी नया है, इसके लिए थोड़ा सा तकलीफ होता है दोस्तों, ठीक है, प्लीज इग्नोर कर देना, ठीक है। चलो अब यहाँ पे जो मैं आपको बता रहा था, क्या बता रहा था कि जैसे मैंने बोला कि हम लोग सॉल्व करके देख लिया, देखो और जो मैंने सॉल्व किया था ना वो चाहिए तो आप लिख भी सकते हो जगह पे, लेकिन मैंने रफ इसलिए किया क्योंकि आप मिटा भी सकते हो, तो मैं आपको ये बोलूंगा कि आप लिख लो, चाहिए तो आप लिख लो एग्जामिनर को बताने के लिए कि देखो भाई मैंने सॉल्व करके बताया है कि ये स्टेटमेंट ट्रू है। तो हम लोग सबसे पहले बोलेंगे कि ये एक स्टेटमेंट है, ये क्या है, ये एक स्टेटमेंट है और ये बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट है, ठीक है, क्लियर है। अब देखो the sum of cube root of unity is zero, ये बहुत ही मतलब बोलते हैं ना डेंजरस क्वेश्चन पूछ दिया है। The sum of cube roots of unity is zero, ठीक है। अगर आपको याद होगा कि क्यूब रूट ऑफ यूनिटी होता क्या है, एक इलेवेंथ में आपने पढ़ा होगा, तो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी अगर मैं बात करूं, एक वन होता है, एक ओमेगा होता है और एक ओमेगा स्क्वायर होता है। अगर आपको याद आ रहा होगा तो अच्छी बात है, नहीं याद आ रहा होगा तो यहां से आप फॉलो कर सकते हो, ठीक है। और ओमेगा का जो वैल्यू होता है, यहां पे मैं बात करूं कि इसको मैं प्लस करूं, सम करना है ना, सम, सम मतलब क्या करना है, पहली बात तो देखो ये स्टेटमेंट है, इतना तो मुझे क्लियर हो गया कि the sum of cube root of unity is zero, ये एक स्टेटमेंट दिया, ये कोई क्वेश्चन नहीं है, ये कोई ऑर्डर नहीं है, कमांड नहीं है, कुछ नहीं है, मतलब ये स्टेटमेंट है। लेकिन क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स है, उसके लिए मैं यहाँ पे आपको सॉल्व करवा के दिखा रहा हूँ। तो ये देखो इसको मुझे क्या करना है, तीनों को प्लस करना है, यानी कि one plus omega plus omega square. तो ओमेगा का वैल्यू आपको जान के अच्छा लगा होगा कि या फिर मुझे पता नहीं होगा कि आपको पता है कि नहीं, लेकिन मेरे को पता है ओमेगा का वैल्यू होता है जो हमने इलेवंथ स्टैंडर्ड में ही सीखा है, जो कि होता है दोस्तों minus one plus under root of minus three divide by two होता है, ठीक है, minus one plus under root of minus three divide by two. और इसका जो वैल्यू होता है ओमेगा स्क्वायर का जो वैल्यू होता है दोस्तों वो होता है दोस्तों माइनस वन माइनस, ठीक है, minus one minus under root of minus three divide by two, ये होता है।
अब यहाँ पे थोड़ा सा फोकस करो, यहाँ पे थोड़ा सा अगर फोकस आप करोगे तो आपको एक चीज रियलाइज होगा। क्या रियलाइज होगा दोस्तों कि अगर मैं तीनों को प्लस करूं, कैसे प्लस करूंगा? सबसे पहले यहाँ पे थोड़ा सा लॉजिक लगाओ, कैसे प्लस करूंगा, कैसे प्लस करूंगा कि नीचे देखो टू है, टू है, इसके नीचे टू नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, एलसीएम टू ले लूंगा। एलसीएम जब मैंने टू ले लिया, एलसीएम जब मैंने टू ले लिया तो ये क्या बन जाएगा, टू बन जाएगा प्लस, ठीक है, ये minus one plus minus minus है ना, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस वन, ठीक है, plus under root of minus three, ठीक है, प्लस है ये, फिर ये वाला भी प्लस हो जाएगा उससे, that is minus one minus under root of minus three, ये हो गया। अब यहाँ पे आपको कुछ नजर आ रहा है, क्या नजर आएगा कि आ, ये माइनस वन, ये माइनस वन, माइनस टू बन जाएंगे, ठीक है, चाहिए तो एक स्टेप बढ़ा दो, ठीक है, ये टू, ये minus one minus one minus two, ये plus root three plus root minus three, ये माइनस रूट माइनस थ्री, और नीचे आ गया टू, ठीक है, नीचे क्या आ गया टू, ये plus two minus two cancel, ये plus minus three plus plus root minus three minus root minus three cancel, क्या बचेगा zero upon two, that will be equal to zero. तो हमारा आंसर जीरो आ रहा है। और क्वेश्चन में भी यही बोला हुआ है, क्या बोला हुआ है दोस्तों कि the sum of cube root of unity, मतलब हम लोग ने जो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी था इसको प्लस किया, मतलब वन ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर को जब प्लस किया तो उसका सम कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है, तो आ रहा है ना जीरो, मतलब ये स्टेटमेंट है और ये ट्रू भी है। ये चाहिए तो आप लिख लो, क्योंकि अभी मैं इसको मिटाऊंगा, ये आप लिख लो। अभी मैं थोड़ा सा दो सेकंड के लिए पॉज लेता हूं, आप लोग क्या करो स्क्रीनशॉट खींच लो, क्योंकि देखो ये ना मैंने आपको ये समझाने के लिए बताया, लेकिन आप लोग लिख लो क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि ये आया कैसे, कि अगर ये जो the sum of cube root of unity is equal to zero जो मैं बोल रहा हूं वो क्यों है, वो बोल जो रहा हूं मैं वो क्यों ट्रू है, स्टेटमेंट तो है, आपको बता दिया मैंने, स्टेटमेंट क्यों है क्योंकि सीधा सीधा लिखा हुआ है, ये स्टेटमेंट है, इसमें कोई क्वेश्चन नहीं है, कमांड नहीं है, रिक्वेस्ट नहीं है, एक्सक्लेमेशन नहीं है, तो ये स्टेटमेंट हुआ। लेकिन ये ट्रू क्यों है, ये इस वजह से ट्रू है, ये मैंने प्रूफ करके दिखाया है यहाँ पे। क्लियर है, उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। तो इसको फटाफट से स्क्रीनशॉट खींच लो, पूरे खींच लो चलेगा, स्क्रीनशॉट खींच लो क्योंकि अभी मैं इसको मिटा रहा हूं, ये वाले पार्ट को मैं मिटाने जा रहा हूं, ठीक है, ये वाले पार्ट को मैं मिटा रहा हूं। क्यों मिटा रहा हूं, क्योंकि अभी मुझे इसका आंसर लिखना है। क्या आंसर है दोस्तों हमारा, देखो ध्यान से, देखो ध्यान से, क्या है आंसर हमारा कि ये जो है ये एक स्टेटमेंट है और साथ ही में ये एक ट्रू स्टेटमेंट है, ठीक है, ट्रू टी, ठीक है, समझ में आ गया। And last it rains heavily, क्या बोल रहा है कि ये रेन हो रहा है हैवीली, तो ऑब्वियसली ये एक स्टेटमेंट नहीं हुआ, वो बता रहा है it rain heavily, क्या है ये it rain heavily, बारिश हो रही है, तो एक कहीं कहीं ना कहीं एक कंप्लीट स्टेटमेंट नहीं है, ओपन स्टेटमेंट है, तो हम लोग बोल सकते हैं it is not a statement, not a statement. Clear है, समझ में आ गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन। देखो बहुत सिंपल होता है, कुछ ज्यादा हार्ड नहीं होता है दोस्तों। Mathematical logic मुझे ऐसा लगता है कि एक बार जब ये सीख लोगे आप, जब पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लोगे, अभी तो ये कुछ नहीं है, ये तो सबसे पहला इनिशियल चीज है। जब P and Q, P और Q, P biconditional, B double biconditional, ये सब जब आएगा ना तो थोड़ा सा आपको हार्ड लगेगा, लेकिन थोड़ा सा प्रैक्टिस और दिमाग में बिठा लोगे कि ये होता क्या है ना, वो टेबल जो मैंने बताया था अलग अलग कंजंक्शन डिसजंक्शन के, वो याद कर लोगे ना तो सब चीज इजी लगेगा और सबसे इजी चैप्टर यही लगेगा। ट्रस्ट मी, आप थोड़ा दो चार महीना बीतने दो, आप कंटिन्यूस देखो वीडियोस, उसके बाद खुद आके बोलोगे कमेंट सेक्शन में कि सर कि ये सबसे इजी चैप्टर ना पूरे मैथमेटिक्स में यही है, Mathematical Logic. समझ में आ रहा है? चलो आगे बढ़ जाते हैं।
चलो क्या है हमारा question number two. Question number two क्या बोलता है कि राइट कंपाउंड स्टेटमेंट सिंबॉलिकली। सिंबल मतलब आपको पता ही है, जो मैंने आपको बताया था पी और क्यू, ये सिंबल होते हैं, तो उसको हम लोग सिंबॉलिकली क्या है लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे यहाँ पे कि Nagpur is in Maharashtra and Chennai is in Tamil Nadu. तो देखो यहाँ पे दो स्टेटमेंट है, एक तो है ये नागपुर इज इन महाराष्ट्र, बीच में क्या दे दिया and Chennai is in Tamil Nadu, ये दो स्टेटमेंट है। मतलब पहले वाले को मैंने मान लिया P, Nagpur is in Maharashtra को मैंने पी मान लिया, चेन्नई इज तमिलनाडु को मैंने क्यू मान लिया। उसके बीच में क्या है दोस्तों, एंड है, और एंड के लिए क्या लगाते हैं हम लोग, ये वाला सिंबल। तो ये आ गया इसका answer P and Q. Simple, clear है, समझ में आ रहा है दोस्तों? देखो कुछ है नहीं इसमें, बस आपको क्या करना है, सीधा सीधा ध्यान देना है। आंसर हमने लिख दिया है वहां पे पी एंड क्यू, ये पी ये क्यू, इसके बीच में एंड है तो पी एंड क्यू हो गया। ये समझ में आ गया। देखो उसके बाद देखो यही तो लिखना था हम लोग को, सिंबॉलिकली मतलब क्या होता है, उसको सिंबल के हिसाब से लिखो। अगर आपको आंसर लिखना है कैसे लिखोगे एग्जाम में, कैसे लिखोगे, पहले ऐसा लिखोगे कि let Nagpur is in Maharashtra is P, Chennai is in Tamil Nadu is Q, तो देयरफॉर पी एंड क्यू, खत्म हो गया बात, इतना ही है। मैं डायरेक्ट आपको लिख के बता रहा हूँ, ठीक है ना। टाइम भी यूटिलाइज करना है हमें, ज्यादा टाइम कंज्यूम नहीं करना है, इसके लिए मैं फटाफट से आपको आंसर यहीं पे बता दे रहा हूँ, सीधा सीधा क्वेश्चन के सामने लिख दे रहा हूँ, ठीक है। चलो next question, triangle is equal, क्या है ये, इक्विलेटरल और आइसोसिलेस, मतलब जो ट्रायंगल है वो इक्विलेटरल है या फिर आइसोसिलेस है। तो पहली बात तो एक स्टेटमेंट ये हुआ, इसको मैं मान लेता हूं पी, ट्रायंगल इज इक्विलेटरल, इसको मैं मान लेता हूं पी, ठीक है, मैंने क्या मान लिया, पी मान लिया, या फिर आइसोसेलेस है, इसको मैं मान लेता हूं क्यू, और दोनों के बीच में क्या है, और है, और के लिए क्या यूज करते हैं, ये वाला, तो आ गया answer P V Q, V को क्या बोलते हैं, और बोलते हैं, तो पी और Q, this is the correct answer. समझ में आ गया, ये हमारा करेक्ट आंसर हो गया, करेक्ट है, समझ में आ गया दोस्तों, बहुत सिंपल है। आगे बढ़ जाते हैं, next question, the angle is right angle if and only if it is measure 90 degree. अब आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा कि यार इफ एंड ओनली इफ कब लगाते हैं, तो आपको उसके लिए मैं बताता हूं। सबसे पहले इसको समझो क्या बोल रहा है। देखो the angle is right angle, ठीक है, ये एक स्टेटमेंट हुआ, इसको मैं मान लूंगा, इसको मैं मान लूंगा पी, ये एक स्टेटमेंट है, पी मान लिया मैंने, ठीक है, पी मान लिया। उसके बाद इफ एंड ओनली इफ लिखा हुआ है, ये एक कंडीशनल है, ठीक है, और it is of measure 90 degree, इसको मैं मान लूंगा क्यू, ठीक है। तो ये पी मान लिया, ये क्यू मान लिया, लेकिन बीच में ये वर्ड है, तो इफ एंड ओनली इफ कब लगाते हैं, इसको अगर क्रॉस चेक करना है, तो अगर आपको याद नहीं आ रहा है तो हमने वो लिख के लाया हुआ है आपके लिए। देखो यहाँ पे कब लगाते हैं इफ एंड ओनली इफ, देखो ये वाला इफ एंड ओनली इफ यहां लगाते हैं, और इसके लिए सिंबल क्या है, ये वाला सिंबल है, देखो ये वाला दिख रहा है आपको सिंबल, ये वाला, यानी कि P bi conditional Q, bi conditional बोलते हैं इसको, ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं दोस्तों, ठीक है ना। चलो अब उस पे जाएंगे और फटाफट से लिख देंगे। तो मतलब यहाँ पे क्या आएगा, इफ एंड ओनली इफ, मतलब पी और क्यू के बीच में क्या आएगा, बाय कंडीशनल का सिंबल आएगा। आ गया answer P and P bi conditional Q, समझ में आ गया, बहुत क्लियर है, बहुत सिंपल है, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, इसको मिटा दो, आगे बढ़ जाते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि the angle is neither acute nor obtuse, neither acute nor obtuse. तो यहां पे थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि भाई वो नाइदर है, नाइदर यूज कर रहा है वर्ड, ठीक है, और नॉर एक्यूज। तो सबसे पहली बात इसको मैं मान लेता हूं, क्या मान लूं, पी मान लेता हूं, वही मानेंगे ना यार हम लोग, पी मानेंगे, ठीक है। एंगल is नाइदर एक्यूट, मतलब एक्यूट को मैंने क्या मान लिया, पी मान लिया, लेकिन ये बोला है नाइदर, नाइदर मतलब क्या होगा, नॉट, नाइदर मतलब निगेटिव वर्ड आ गया, तो मतलब निगेशन लगेगा, तो यहाँ पे पी के सामने क्या लगेगा, निगेशन। याद है ना निगेशन का सिंबल बताया था मैंने आपको, ये निगेशन होता है, इसके लिए ये वाला सिंबल लगता है, देखो दिख रहा है, इसको बोलते हैं निगेशन का सिंबल, नॉट नाइदर कुछ भी दिखे तो ऐसा सिंबल हमें लगाना होता है। तो यहाँ पे पी निगेशन में है और ये क्या बोल रहा है, नॉर ऑब्ट्यूस, तो ऑब्ट्यूस के लिए मैंने मान लिया क्यू, ठीक है, ऑब्ट्यूस के लिए मैंने क्या मान लिया दोस्तों, क्यू मान लिया, लेकिन क्यू भी नॉर है, यानी कि ये भी निगेशन में आएगा, लेकिन बीच में कंडीशन क्या आएगा, एंड आएगा और आएगा, क्या आएगा, बाय कंडीशनल, सिंपल कंडीशनल, ठीक है ना, क्या आएगा बताओ मुझे। तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि angle is neither acute nor obtuse, मतलब कहीं ना कहीं ये दोनों वर्ड जुड़े हुए हैं आपस में, तो हम लोग क्या यूज करेंगे, एंड यूज करेंगे, क्या यूज करेंगे, एंड। तो ये आ जाएगा निगेटिव पी, यानी negation P and negation Q, ठीक है, समझ में आ गया, this is your correct answer, समझ में आ गया। देखो बहुत सिंपल है यार, मतलब इससे ज्यादा सिंपल तरीके से मुझे लगता नहीं कि मैं एक्सप्लेन कर पाऊंगा, क्लियर है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। क्या बोल रहा है कि if triangle ABC is right angle at B, क्या बोल रहा है कि जो ट्रायंगल मेरा एबीसी है वो राइट एंगल बी पे है, ठीक है, बी पे है, देन ए और angle C is equal to 90 degree. मतलब यहाँ पे दो कंडीशन दे दिया है कि सबसे पहले कि मेरा जो ट्रायंगल है एबीसी वो राइट एंगल बी पे है, तो इसका मतलब ए और सी जो है 90 डिग्री, तो एक मेरा पी रहेगा, दूसरा क्यू रहेगा। लेकिन एक चीज यहां पे क्लियरली बोल दिया है, क्या बोल दिया, अगर आपने नोटिस किया ये क्वेश्चन के अंदर, अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो सिर्फ एक ही चीज जो दिख रहा है जो आपको आंसर बताएगा कि कौन सा सिंबल आएगा, तो यहां पे दिख रहा है इफ, ये जो वर्ड दिख रहा है इफ, तो आपके दिमाग में चल गया इफ कब लगता है, कौन से कंडीशन में लगता है इफ, देखो कहां है इफ, देखो ये वाला इफ है, तो इफ कब लगता है, कंडीशनल में लगता है, और इसका सिंबल ये वाला है, एक सिंगल एरो, ठीक है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कंडीशनल बोलते हैं। तो यहां पे आ जाएगा ये वाला सिंबल पी आंसर क्यू, ठीक है, ज्यादा बड़ा बना दिया मैंने, ठीक है, छोटा सा बनाओ, और भी लोग हैं ना भाई बोलेंगे कि मेरा जगह खा गया <laughs> ठीक है, चलो नेक्स्ट है हिमा दास विन गोल्ड, पहले इसको मिटा दूं, हाँ नेक्स्ट है Hima Das win gold medal if and only if, तो फिर से आ गया देखो इफ एंड ओनली इफ, ठीक है, तो चुपचाप लिख दो यहाँ पे क्या आ जाएगा, P by conditional Q, direct लिख सकते हो ना अभी तो, इतना इतना फास्ट ये सब चीज मैंने इतना फास्ट नहीं बताया, धीरे धीरे बताया क्योंकि आपको समझना है, लेकिन आगे आगे जितने भी चीजें आएंगे वो आप थोड़ा फास्ट करते जाओ यार, मतलब इससे ज्यादा इजी कुछ हो नहीं सकता, आपके दिमाग में बैठ जाएगा। इफ आ गया तो सिंगल एरो कंडीशनल होता है, ये आ गया इफ एंड ओनली इफ आ गया तो डबल एरो बाय कंडीशनल वाला, ठीक है ना, एंड आ गया तो ए वाला सिंबल, और आ गया तो ये बी वाला सिंबल, ऐसे दिमाग में बस बिठा लो और कुछ है ही नहीं दोस्तों। क्या बोल रहा है देखो लास्ट में, इसको मिटाओ, क्या बोल रहा है last, x is not irrational number but is a square, X is not irrational but आ गया यार, ये बट का क्या मतलब है, तो हम लोग बोलते हैं बट इज द, बट क्या है, कंजंक्शन है ना, बट मतलब क्या होता है, जैसे एंड बट ये सब क्या कंजंक्शन है, जोड़ता है दो दो इसको सेंटेंस को, तो इसका भी आंसर क्या आ जाएगा, पी और क्यू, दो सेंटेंस है लेकिन इसको जोड़ने का काम कर रहा है बट, तो जोड़ने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं आपको याद है, कंजंक्शन को एंड यूज करते हैं, यानी कि ये वाला सिंबल, ये पूरा मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है दोस्तों, ठीक है, तो इसमें आ जाएगा एंड, तो P and Q is the correct answer. Clear है, तो ये पूरा का पूरा मैंने बता दिया क्वेश्चन नंबर टू। उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा, इससे ज्यादा सिंपल कुछ हो नहीं सकता दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, ध्यान से देखना अगला क्वेश्चन। मुझे ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन नंबर थ्री। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर फोर फाइव जो भी है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी वीडियो बड़ा बन रहा है और मेरा हमेशा से एक, एक बोलते हैं ना अंदर से इच्छा रहा है कि हम वीडियो छोटे बनाएं, लगभग बीस मिनट पच्चीस मिनट तीस मिनट, उससे ज्यादा नहीं। बन भी जाते हैं कभी कभी तीस पैंतीस चालीस मिनट के, क्योंकि आप बड़े स्टैंडर्ड में हो। लेकिन आप जब डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे के वीडियो बना दूंगा ना मैं, तो आप लोगों को भी इंटरेस्ट नहीं आएगा देखने के लिए, यार कितने बड़े बड़े लेक्चर्स क्यों देखे हम लोग, ठीक है। क्योंकि ऑनलाइन में ज्यादा एनर्जी कंजम्पशन होता है, हमारा दिमाग ज्यादा एनर्जी खाता है। लेकिन अगर आप फोकस करोगे कि वो आधे घंटे में आपको इतना बेहतरीन नॉलेज मिल जाएगा कि और इतना अच्छे से कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा कि आप जो है ना थोड़ा सा सेल्फ स्टडी और थोड़ा प्रैक्टिस कर लोगे ना, आपका वो टॉपिक जिंदगी भर के लिए याद हो जाएगा आपको। इतना मैं कॉन्फिडेंस के साथ बोल सकता हूँ, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो क्या बोल रहा है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन, ये बोल रहा है कि फोर is odd. यहां सबसे पहले इसका क्वेश्चन का नाम क्या है, write the truth value. Truth value निकला निकालना है कि ये ट्रू है कि फॉल्स है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ट्रूथ वैल्यू लॉजिकल निकालना है। लॉजिकल मतलब यहाँ पे आप यूज होगा आपका वो दिमाग का खेल, असली खेल, यानी कि असली Mathematical Logic यहां से शुरू हो रहा है, समझ लो पूरा चैप्टर का असली खेल यहां से शुरू हो रहा है। तो क्या है असली खेल, तो सबसे पहले इसको समझो कि ये दिया क्या है। ये दिया है फोर is odd, तो मैं मान लेता हूं कि फोर is odd जो है यह है पी। मैंने मान लिया कि फोर is odd जो है ये क्या है मेरे लिए, पी मान लिया, ठीक है। और वन इज प्राइम, ये फोर is odd को पी मान लिया, वन इज प्राइम को मैंने क्यू मान लिया, ठीक है। और बीच में दिया है और, तो और के लिए हम लोग लगाते हैं ये। लेकिन मुझे एक बात बताओ, ये फोर is odd का मतलब क्या है, फोर एक ऑड नंबर है क्या? पहली बात तो नहीं है, गलत है। तो यानी कि यहां पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसका नेक्स्ट स्टेप क्या आ जाएगा। तो नेक्स्ट स्टेप के लिए मैं ये वाला सिंबल यूज कर रहा हूं, ठीक है। ये सिंबल नहीं है हमारा, ये नेक्स्ट है, आगे का स्टेप है। आप लोग नीचे नीचे लिखना आपकी नोटबुक में, मेरे पास अभी जगह नहीं है यहाँ पे क्योंकि मैंने पूरा क्वेश्चन डिस्प्ले किया हुआ है, तो मैं एक एक करके नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो ये पी वी क्यू हो गया, लेकिन ये पी जो है एक्चुअल में, ये पी है ना, ये पी माना है आपने और इसको क्यू माना है, ठीक है। तो ये पी जो है ये फोर ऑड है, तो फोर ऑड नंबर होता है क्या वाकई में? नहीं यार, फोर ऑड नंबर नहीं है, इवन नंबर है, तो ये एक्चुअली फॉल्स है, मतलब पी का वैल्यू क्या है, फॉल्स, ठीक है। बीच में क्या है, वी, ठीक है, बीच में क्या है, वी है, मतलब और है। और क्यू क्या है, वन इज प्राइम नंबर. तो मुझे एक बात बताओ, वन प्राइम नंबर होता है क्या? वन जो है वो प्राइम नंबर होता है क्या? कोई सोच के बता। प्राइम नंबर मतलब जो खुद के टेबल में जाएगा, खाली वन के वन के टेबल में, खुद के टेबल में। तो पहली बात तो वन को हम लोग प्राइम नंबर नहीं मानते, प्राइम नंबर स्टार्ट फ्रॉम टू। तो हम लोग क्लियरली क्या बोल सकते हैं कि इट इज आल्सो फॉल्स. तो जब फॉल्स और फॉल्स और में आता है एफ वी एफ, तो ये क्या आता है देखो, अगर आपको याद नहीं आ रहा है तो हम आपको टेबल पे लेके चलते हैं। किसमें जाना है, और वाले सिंबल में। और किधर है, ये वाला और सिंबल है, तो यानी कि एफ और एफ, तो एफ और एफ जब आएंगे, यानी कि ये जो एफ है और ये जो एफ है, तो जब फॉल्स फॉल्स जब आएंगे तो आंसर भी हमारा फॉल्स ही आएगा। क्लियर है, समझ में आ गया? तो यहां पे भी हमारा आंसर क्या आएगा दोस्तों, फॉल्स ही आएगा, ठीक है। फॉल्स और false that will be equal to false. हमारा आंसर क्या आ गया, फॉल्स। समझ में आ गया? देखो यही तो चीज है, ये आपको टेबल देखने की जरूरत ना पड़े, एग्जाम में कोई टेबल दिखाएगा नहीं आपको, बस आपके दिमाग में होना चाहिए कि व्हेनेवर और कंडीशन इज गिवन तो फॉल्स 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 होता है, ठीक है। दिमाग में बिठा लो वो चीज, याद करने बोला था टेबल को, याद कर लो। फॉल्स फॉल्स आया, फॉल्स और फॉल्स, एफ वी एफ आया तो फॉल्स आएगा, बिठा लिया दिमाग में, याद रहेगा। ओके, अब जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको मिटाओ, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 64 इज ए परफेक्ट स्क्वायर, तो इसको मैं मान लूंगा परफेक्ट स्क्वायर वाले को, 64 इज ए परफेक्ट स्क्वायर को मैंने मान लिया कि ये है P। 46 is a prime number, इसको मैंने मान लिया Q, ठीक है। बीच में क्या दिया है एंड, तो एंड के लिए सिंबल यूज करते हैं ये वाला, ठीक है। लेकिन ये 64 इज ए परफेक्ट स्क्वायर है ना, परफेक्ट स्क्वायर, तो ये ट्रू है कि फॉल्स है, ट्रू है, तो 64 परफेक्ट स्क्वायर होता है, इसका मतलब P के जगह पे मैं लिखूंगा ट्रू, ठीक है। बीच में क्या है एंड लगा दिया, लेकिन Q है 46 is a prime number, 46 prime number है क्या, 46 प्राइम नंबर नहीं है भाई, क्योंकि 46 बहुत सारे टेबल में आता है, 23 के टेबल में आता है, 2 के टेबल में आता है, तो 46 जो है मेरा प्राइम नंबर नहीं है। तो हम लोग क्या बोलेंगे, ट्रू एंड फॉल्स, तो ट्रू एंड फॉल्स का वैल्यू निकालो, ट्रू एंड फॉल्स, दिमाग लगाओ थोड़ा सा, टेबल याद करो, अगर याद होगा आपको टेबल तो टेबल याद करो। एंड में ट्रू एंड फॉल्स, एंड ये है ट्रू, ट्रू एंड फॉल्स, तो ट्रू एंड फॉल्स जब आता है तो आंसर हमारा फॉल्स आता है, ठीक है, समझ में आ गया। ट्रू एंड फॉल्स आता है, हमारा आंसर क्या आता है, फॉल्स आता है, तो हमारा इसका आंसर भी क्या आ जाएगा, फॉल्स आएगा। समझ में आ गया, दिमाग में चलना चाहिए और कुछ नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ा प्रैक्टिस लगेगा दोस्तों आप लोगों को, और कुछ नहीं है दोस्तों, ये बहुत ईजी है, बस आपको ये टेबल आपको ध्यान में रखना है और कैसे लर्न करना है वो तो मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बता दिया है। तो जिन लोगों को भी तकलीफ है ना कि यार सर ये बार बार टेबल देखना पड़ रहा है हम लोगों को, तो मैं आपको एक चीज बता दूं, लेक्चर नंबर वन अगर आपने नहीं देखा है तो जाके एक बार देखो लेक्चर नंबर वन, उसमें मैंने आपको ट्रिक बताया है कि ट्रू ट्रू रहेगा तो ट्रू ही आएगा इस कंडीशन में, तो ऐसा ट्रिक मैंने बताया, वो ट्रिक आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आपको मैं इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि आपको नहीं पता है शायद बहुत सारी चीजें, मैं डायरेक्ट भी लिख सकता हूं आंसर, लेकिन आप लोगों को बताने के लिए कि मैं वो टेबल बार बार डिस्प्ले करवा रहा हूं ताकि आपको पता चले कि वो कहां से आ रहा है वैल्यू, समझ में आ रहा है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, सॉरी हाँ क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या बोल रहे हैं, P is a prime number, तो P मेरा एक प्राइम नंबर है तो इसको मैं मान लिया ये, sorry five is a prime number, P मैंने मान लिया, एंड सेवन डिवाइड्स 94, तो इसको मैंने मान लिया Q। अब बीच में क्या है, फिर से एंड है, तो ये आ गया एंड। अब मुझे बताओ फाइव प्राइम नंबर होता है क्या, यस बिल्कुल होता है, तो ये मेरा स्टेटमेंट ट्रू है, तो P के जगह पे मैंने ट्रू लिखा। फिर बीच में क्या है, एंड है, और Q, Q क्या है, सेवन डिवाइड्स 94, तो सात 94 को डिवाइड कर पाता है क्या, देखो 94 सेवन वन सेवन टू ट्वेंटी फोर नहीं जाता है ना, सेवन वन सेवन ट्वेंटी फोर, सेवन के टेबल में, सेवन के टेबल में 94 नहीं आता है, करेक्ट है, तो ये मतलब ये स्टेटमेंट क्या हुआ, ये स्टेटमेंट भी हुआ फॉल्स, ठीक है, ये स्टेटमेंट भी हुआ फॉल्स। तो फिर से देखो ये आ गया ट्रू एंड फॉल्स, तो ऊपर भी ट्रू एंड फॉल्स आया तो फॉल्स आया तो ये भी फॉल्स आ जाएगा। ट्रू एंड फॉल्स जब होता है तो फॉल्स आता है हमारा कंडीशन, देखो आ गया, सेम सेम था लगभग, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। It is not true that five minus three i is a real number, क्या बोल रहा है कि it is not true that कि फाइव माइनस थ्री आई जो है वो एक रियल नंबर है, ठीक है। तो सबसे पहली बात कि यहां पे हम मान लेते हैं कि ये जो दिया हुआ है ये पी है, क्योंकि एक ही कंडीशन है, इसमें दूसरा कंडीशन नहीं है, तो ये पी है। लेकिन इसमें बोल दिया है कि it is not true, not true मतलब क्या है, निगेशन आ गया, तो ये हो गया नेगेटिव पी। लेकिन ये पी जो है, जो पी है क्या दिया है कि five minus three i is real number नहीं है, ऐसा वो लोग ने बोला है। तो मुझे एक बात बताओ कि ये सच बोला है कि गलत बोला है, यानी कि पी जो है वो ट्रू है कि फॉल्स है। मुझे एक बात बताओ कि पहली बात हमको एक चीज पता है कि जो पी है वो क्या है, फॉल्स दिया हुआ है, यानी फाइव माइनस थ्री आई जो है वो एक्चुअल में एक रियल नंबर है, लेकिन यहां पे नॉट बोला है, तो यानी कि ये निगेशन ऑफ फॉल्स हो जाएगा। और निगेशन ऑफ फॉल्स क्या होता है, फॉल्स का उल्टा, फॉल्स का निगेशन मतलब फॉल्स का उल्टा क्या हो जाता है, ट्रू हो जाएगा। This is the correct answer. आ गया आंसर, समझ में आ गया है कि नहीं? सिंपल है यार, और कुछ लॉजिक है ही नहीं इसमें, बस आपको दिमाग नहीं लगाना है, थोड़ा सा बस फोकस और प्रैक्टिस लगेगा आपको, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। क्या है, if three multiply by five is equal to eight, ये हमारा पहला कंडीशन है।
ठीक है। दूसरा कंडीशन ये है three plus five is equal to fifteen, मतलब पहला पी है दूसरा क्यू है, मैंने मान लिया, लेकिन पहला दिया है three multiply by five is equal to eight, ठीक है। बीच में क्या दिया है, इफ और देन दिया हुआ है। मुझे एक बात बताओ, इफ देन आया, इफ एंड ओनली इफ नहीं है, इफ और देन है, तो मुझे बताओ ये कंडीशन कौन सा लगेगा, यहाँ पे एंड आएगा, और आएगा, कंडीशनल आएगा, बाय कंडीशनल आएगा या फिर निगेशन आएगा। दिमाग लगाओ, पांच ही चीज है ना। तो ऑब्वियसली आपने देखा कि यहाँ पे बोला है इफ, तो इफ जब आता है तो हमारा सिंगल लाइन वाला डैश आता है, ठीक है। इफ जब आता है तो सिंगल लाइन वाला डैश आता है। तो पी का वैल्यू है, यहाँ पे देखो, थोड़ा सा ध्यान लगाओ, यहाँ पे देखो कि यहाँ पे बोला three multiply by five is equal to eight, ये मेरा पी है, ये क्या है मेरा पी है, तो थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव एट होता है कि फिफ्टीन होता है, फिफ्टीन होता है ना, तो गलत दिया है, मतलब ये मेरा पी जो है वो पी एक्चुअल में क्या है, फॉल्स है, ठीक है। फिर आएगा यहाँ पे ये वाला सिंबल, ये जो है वो कंडीशनल सिंबल है, ये डैश मैंने आंसर के लिए नहीं दिया है, ये हमारा कंडीशनल सिंबल है, ठीक है। अब दूसरा है three plus five equal to fifteen, three plus five fifteen होता है क्या, नहीं यार, थ्री प्लस फाइव एट होता है, तो ये भी गलत दिया है। तो फॉल्स इज कंडीशनल फॉल्स, तो फॉल्स कंडीशनल फॉल्स क्या होता है, देखो अगर आपको नहीं याद आ रहा है कोई बात नहीं, हम आपको बता देंगे। देखो यहाँ पे कंडीशनल मतलब ये वाला स्टेटमेंट, फॉल्स फॉल्स जब रहेगा तो आंसर ट्रू आता है, मतलब हमारा आंसर क्या आएगा, क्या, क्या आंसर आएगा दोस्तों, ट्रू आएगा। तो फॉल्स फॉल्स जब रहेगा तो हमारा आंसर ट्रू आता है, करेक्ट है, ठीक है, सही आ गया। फॉल्स फॉल्स जब रहेगा तो हमारा आंसर जो है वो ट्रू आता है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, milk is white if sky is blue. लेकिन यहां पे एक चीज बोल दिया कि इफ एंड ओनली इफ, तो मुझे एक पता चल गया कि जो मेरा स्टेटमेंट रहेगा, क्या स्टेटमेंट रहेगा, एक पी है दूसरा क्यू है, तो इफ एंड ओनली इफ की वजह से ये दोनों के बीच में क्या रहेगा, बाय कंडीशनल रहेगा, दोनों साइड वाला एरो, ठीक है। अब चेक करते हैं, अब चेक करते हैं कि क्या वो पी और क्यू ट्रू है कि फॉल्स है। तो पी क्या है, मिल्क इज व्हाइट, तो मिल्क व्हाइट कलर का होता है, मतलब पी मेरा ट्रू है, बीच में क्या है, बाय कंडीशनल डाल दिया। स्काई इज ब्लू होता है क्या, बिल्कुल होता है यार, ट्रू। तो जब ट्रू बाय कंडीशनल ट्रू होता है तो आंसर क्या आता है, चेक करो। जब ट्रू बाय कंडीशनल ट्रू होता है, कहां गया ये वाला, इफ एंड ओनली इफ वाला ना, बाय कंडीशनल वाला, तो जब ट्रू और ट्रू दोनों आते हैं तो आंसर भी हमारा ट्रू ही आता है, मतलब ये वाला आंसर भी हमारा क्या आ गया दोस्तों, ट्रू आ गया। इसका आंसर भी क्या आएगा, ट्रू आएगा। समझ में आ रहा है, क्लियर है, समझ में आ रहा है। अब चलते हैं सीधा सीधा आखिरी क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा इस लेक्चर का आखिरी क्वेश्चन है, तो ध्यान से देख लेना। क्या बोल रहा है कि 24 is a composite number, 24 क्या है, कंपोजिट नंबर है, बीच में और दे दिया वो लोग ने, 17 इज ए प्राइम नंबर, ठीक है। तो 24 क्या है, कंपोजिट नंबर होता है बिल्कुल। तो पहली बात तो मैं मान लेता हूं इसको पी और क्यू, लेकिन बीच में और है तो ये हो जाएगा वी, ठीक है। तो पी वी क्यू, पी क्या है, composite, 24 is a composite number, बिल्कुल होता है 24 कंपोजिट नंबर, तो इसको मैं बोलूंगा कि ये ट्रू है। और 17 प्राइम नंबर होता है क्या, बिल्कुल 17 प्राइम नंबर है, मतलब ट्रू और ट्रू। तो ट्रू और ट्रू का आंसर क्या आता है, देखो ट्रू और ट्रू जो है इसका आंसर क्या आता है, देखो आप ध्यान से, ट्रू और ट्रू, और का टेबल किधर है, ये और का टेबल है, तो ट्रू और ट्रू, ये देखो ट्रू ये ट्रू, तो ट्रू और ट्रू कितना होता है, ट्रू ही होता है, मतलब हमारा आंसर भी क्या आएगा दोस्तों, ट्रू ही आएगा। हमारा आंसर क्या आएगा इधर, ट्रू आएगा। तो ये आ गया हमारा आंसर, खत्म कहानी। आज का लेक्चर भी यहाँ पे समाप्त हो गया, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि देखो आज का लेक्चर यूनिक था, यूनिक इसलिए भी था क्योंकि आप ये सब चीज पहली बार पढ़ रहे हो कि क्या होता है यार पी, मतलब आपके दिमाग में ऐसा लग रहा होगा कि यार क्या चल रहा है ये। लेकिन मैं आपको एक चीज बता दूं दोस्तों, जब भी हम लोग जब छोटे होते हैं, बच्चे जब होते हैं और जिंदगी में पहली कदम बढ़ा रहे होते हैं, तो वो सबसे हार्ड लगता होगा। भले ही हमको कोई समझ नहीं पाता है, लेकिन हमारे दिमाग में चल रहा होता है ना कि ये क्या है मेरे लिए, ठीक है ना। हम रोते हैं, हम किसी को बोल नहीं सकते क्योंकि हमारी आवाज नहीं निकलती वो टाइम पे, हम छोटे होते हैं ना, रोना जानते हैं खाली बस। तो हमें एक चीज पता है कि जिंदगी में कितनी भी कठिनाइयां वाली चीजें हैं, अगर उसकी शुरुआत आप कर देते हो और धीरे धीरे जब कदम से कदम बढ़ाते चलते हो ना, तो एक समय ऐसा लगता है जब पीछे मुड़ के जब आप देखते हो कि यार जो चीज से मैं डर रहा था वो तो सबसे ईजी चीज थी। चाहे कोई भी चीज हो, चाहे वो लाइफ के रिलेटेड हो, चाहे वो पढ़ाई हो, चाहे वो जिंदगी में कोई भी ऐसा चीज हो, ठीक है। तो दुनिया में कोई भी चीज हार्ड नहीं होता, बस उसको करना आना चाहिए। और जब आप करोगे तो पीछे मुड़ के जब देखोगे तो वो चीज ईजी लगेगा और टेंशन जो ऐसा आ रहा होता है ना वो गायब हो जाता है। तो ये चीज करके देखना, ठीक है। तो चलो फिर आज यहीं पे मैं स्टॉप करता हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री तक आज हमने किया है, क्वेश्चन नंबर फोर, फाइव और उसके आगे का जो चीजें हैं उसको हम लोग लेकर आएंगे आपके लिए अगले लेक्चर में, यानी कि लेक्चर नंबर थ्री जो होगा हमारा, तो उसका इंतजार कर लेना आप लोग, बिल्कुल चिंता मत करना। आपके राहुल सर कंटिन्यू रोज आपके लिए वीडियो डाल रहे हैं, आपको देखने में मिल रहा होगा कि हमारे चैनल पर रोज एक ना एक सब्जेक्ट के वीडियोस आ रहे हैं और आने वाले टाइम में हम पूरी कोशिश करेंगे कि दो दो वीडियोस आए अलग अलग सब्जेक्ट्स के, तो पूरी कोशिश रहेगी। लेकिन उसके लिए पूरा शेड्यूल हम रेडी कर रहे हैं, टाइम टेबल भी आपको दे दिया जाएगा, तो बिल्कुल चिंता नहीं करना है। बस आप लोग एक ही काम कर सकते हो कि हमारे चैनल को और हमारे वीडियोस जो नए आ रहे हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के, उसको सपोर्ट करो और उसको प्यार दो। बस यही चीज आपसे मैं एक तरीके से डिमांड करता हूं और आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, ठीक है। चलो फिर आज के लिए इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर देना दोस्तों, अच्छा लगता है जब आप लाइक करते हो तो मोटिवेशन अंदर से आता है, तो प्लीज लाइक कर देना और शेयर जरूर से करना, अपने सभी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के फ्रेंड्स को शेयर करना और उनको एक बार बोलो कि एक बार वीडियो देख के तो देखे, अगर अच्छा लगेगा तो ही कंटिन्यू करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आपके राहुल सर ऐसे ही मेहनत करते रहेंगे, ठीक है। और शेयर कर देना और फर्स्ट टाइम आयो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार, जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशन वीडियो की मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.